हेलो फ्रेंड्स, अगर आप होम लोन यानी कि घर खरीदने के लिए होम लोन लेना चाहते हैं तो दोस्तों होम लोन लेने से पहले आपको कुछ विशेष बातें हैं जो आपको ध्यान रखना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों जैसे कि मान लो आपको टैक्स का लाभ मिलेगा नहीं मिलेगा, आपको ई एम आई कैसे पे करना है, साथ ही में आपको इंश्योरेंस कौन सा लेना है जिससे कि आपको भविष्य में जब होम लोन वापस रीपेमेंट करना पड़े तो उसमें आपको है जो बेनिफिट मिल सके। साथ ही आपको है जो इंटरेस्ट रेट कितना, कैसे आपको उसमें है जो बेनिफिट मिलेगा, वो सारा कुछ दोस्तों आपको मैं इस वीडियो में ईजी तरीके से यानी कि आसान भाषा में हिंदी में बताने वाला हूं। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और जानकारी पसंद आए देखिए लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों होम लोन ले रहे हैं तो क्या आपको बीमा या टर्म प्लान लेना चाहिए, जानिए कौन है इसमें बेटर। कोविड महामारी के बाद कई लोग हैं जो घर खरीदना चाहते हैं लेकिन कीमत में बढ़ोतरी हुई है। ऐसे में अगर आप भी अपने सपनों का घर खरीदना चाहते हैं तो होम लोन आपके लिए है जो बेस्ट बेटर ऑप्शन है। वहीं यहाँ पर होम लोन के साथ ही आप टर्म प्लान या फिर है जो बीमा प्लान को भी सेलेक्ट कर सकते हैं जो आपको परेशानी के टाइम यानी दिक्कत के समय है जो हेल्प करेगा। अगर आप भी होम लोन के साथ ऐसा प्लान लेना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पर लोन की राशि के बराबर ही आप है जो बीमा कवर करा सकते हैं जो आपके इमरजेंसी के टाइम पर है जो काम आएगा। इसके अलावा टर्म लोन प्लान के साथ ही कवर लिया जा सकता है। हालांकि आपको ये जानने की जरूरत है कि क्या टर्म लोन के लाभ है जो होम लोन के बीमा से अधिक है या नहीं है। यहाँ पर दोस्तों जो स्पेशलिस्ट है उनका कहना है कि अगर आपकी देनदारी केवल आपके होम लोन तक है तो आप होम लोन बीमा खरीदने पर विचार कर सकते हैं, क्योंकि बकाया लोन कमी के आधार पर सम एश्योर्ड है जो इसकी घट जाती है, माइनस हो जाती है। मिंट की एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर पॉलिसी बाजार डॉट कॉम के जो एसोसिएट हैं डायरेक्टर सज्जा प्रवीण चौधरी ने कहा कि होम लोन बीमा एक जीवन या सावधि बीमा योजना के समान है। फर्क सिर्फ इतना है कि होम लोन कवर की राशि लोन की अवधि बढ़ने के साथ साथ है जो कम होती जाती है। यहाँ पर एक एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं। आपने आज मान लो एक करोड़ रुपए का लोन लिया है और साथ ही एक करोड़ का होम लोन बीमा भी आपने लिया है, ठीक है। इसके साथ आपका जीवन यानी कि होम लोन बीमा के माध्यम से एक करोड़ रुपए के लिए कवर किया जाता है। लेकिन दोस्तों ये अमाउंट हर साल कम होती जाती है क्योंकि आप बैंक को है जो बराबर मासिक किस्तों यानी कि जो ई एम आई होती है उसका आप है जो पे करते रहते हैं। यहाँ पर पॉलिसी धारक की मान लो डेथ हो जाती है तो उसके मामले में बीमा कंपनी है जो बैंक को उस वर्ष के लिए बीमा राशि का भुगतान है वो कर देती है। यदि ये बकाया मान लो जो लोन है उससे अधिक है तो यहाँ पर नॉमिनी की जो शेष राशि है वो मिल जाती है। यदि ये कम है तो नामित व्यक्ति को है जो बैंक को शेष राशि का भुगतान करना होता है। उन्होंने आगे भी बताया कि अगर बीमा धारक बीच में कोई भी मान लो मासिक किस्त है, ई एम आई है, उसका भुगतान करने में मान लो चूक जाता है तो बकाया लोन राशि है वो बढ़ जाएगी, ठीक है, यानी कि जो भी आप ई एम आई करते हैं वो बढ़ जाएगी।
फिर है जो होम इंश्योरेंस पॉलिसी पूरे बकाया राशि को है जो कवर नहीं कर सकती है। तो यहाँ पर कहने का मतलब है कि आप ई एम आई है जो इसमें चूक नहीं सकते हैं, ठीक है। अब इसमें है जो आपको टैक्स लाभ कैसे मिलता है, तो मान लो अगर आपने भविष्य में किसी भी अप्रत्याशित परिस्थितियों के मामले में आप जो होम लोन रीपेमेंट कवर करने के लिए आवास लोन यानी कि होम लोन या फिर जो लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी है वो आपने ले ली है, तो आप धारा एटी सी उसके तहत है जो आप टैक्स में छूट के लिए है जो दावा कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात है, होम लोन इंश्योरेंस और टर्म इंश्योरेंस के बीच है जो आपको डिसीजन लेने से पहले अपनी जो देनदारियां हैं उसकी आपको है जो जांच करनी चाहिए। टर्म प्लान एक व्यापक कवर है जो एक निश्चित डेथ लाभ है वो आपको प्रदान करता है, जिसका उपयोग आप किसी भी जरूरत के लिए है जो कर सकते हैं। हालांकि होम लोन इंश्योरेंस केवल बकाया लोन राशि को कवर करता है। नतीजन आप पॉलिसी के दौरान है जो लोन चुकाते हैं तो बीमा राशि है जो शून्य होने तक घट जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने बेसिक जानकारी बता दी है, अगर आपको समझ नहीं आता आप दोबारा से वीडियो को देख सकते हैं, जिससे कि आपको आसान से समझ में आ जाए कि इसके लिए है जो आपको टैक्स लाभ में छूट कैसे मिलेगी। साथ में आपको अगर आप ई एम आई भुगतान करने से मान लो चूक जाते हैं, उसमें आपका जो लोन है उसकी राशि बढ़ जाएगी घट जाएगी, वो सारा कुछ मैंने बता दिया है। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो एक लाइक करें, शेयर करें। साथ ही दोस्तों इसी प्रकार की नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching.